ब्लूटूथ स्पीकर के कमपेटेशन में चैनिज कमपनी ला टीवी ने भी अपना कदम रख दिया है जहां JBL, Flakes और भी सारी कमपनिया इस सेग्मेंट में अच्छा काम कर रही है वहीं ला टीवी ने क्या नया लाया है अपने ब्लूटूथ स्पीकर में जानते हैं इस वीडियो में ये स्पीकर आपको चार कलर वैडियेंट में मिलेंगे ब्लू, ओरेंज, पिंक और ब्लैक शुरुवत करते हैं इसकी डिजैन से ये स्पीकर हार्ड ABS मेटरियल की बनी हुई है स्पीकर की बीच वाले हिस्से में चारो तरफ मेटर ग्रिल दी हुई है जबकि टॉप और बॉटम में रबर मेटरियल मिल जाएंगे स्पीकर के टॉप में एक सिंगल बटन दी गई है जो स्पीकर को ON-OFF, Bluetooth Pairing और Call Receive Call End करने के काम में आती है स्पीकर के बैक साइड में सिंगल चार्जिंग पोर दी गई है स्पीकर के बाटम में rubber pads, technical information और serial number दी हुई है बटन के चारों तरफ एक indication light मिल जाएगा जो स्पीकर ON condition में और Pairing mode में blue blink करती है और charging time में red color में glow करती है connectivity के लिए इसमें सिर्फ Bluetooth का option दिया हुआ है जिसका version 4.0 है इसे आप एक साथ दू रिवाइस के साथ connect कर सकते हैं Bluetooth के reception काफी अच्छा है 10 मिटर या 30 फुट तक किसी पी तरह का signal drop के समस्या नहीं होती है इसमें आपको built-in mic का option मिल जाता है जिससे आप आथाने से hands-free calling कर सकते हैं स्पीकर में दी हुई button से आप call receive या end कर सकते हैं call के दौरान स्पीकर की आवाज काफी loud और clear है लेकिन opposite end में sound थोरी धी में जाती है इसमें 1200 image के बैटरी दी गई है full volume में play करने पर 6-6 घंटे का बैटरी वेकप मिल जाता है 40 mm 5W के दो driver और 47 mm के passive radiator को काफी बहतरीन तरीके से tuning और pulsioning किया गया है जिससे crisp, clear और powerful bass output मिलती है यह speaker 270 डिग्री जाता है stereo sound produce करती है और single room के अंदर काफी बहतर तरीके से समझ आती है speaker की sound crisp, clear है और powerful bass effect प्रडूस करती है full volume पर किसी प्रकार की distortion या crackling noise नहीं आती है low volume से लेकर full volume तक sound और bass का ratio समान रहता है जो काफी अच्छी बात है indoor use के लिए speaker idle है अपने decks पर as a personal speaker use कर सकते है single room के लिए इसकी sound काफी है इस speaker की कुछ con से नहीं कमिया है जो यहाँ बताना चाहूँगा connectivity के लिए इसमें आपको सिर्फ Bluetooth का option मिलता है आप aux cable, pen drive या card reader इसमें कर सकते हैं इसमें आपको volume up-down का button नहीं मिलेगा जिस device से connect है उसी से आपको volume control करने परेंगे यह speaker dust proof, sock proof या waterproof नहीं है लेकिन इस speaker के सब सखास बात है इसकी 270 degree stereo sound effect अगर आप 3D built और compact form factor में कोई Bluetooth speaker चाहते हैं जो deep bass produce करता हो तो दिल्कुल आप इस speaker को लिए सकते हैं इसके purchase link में वीडियो के description में दे रहा हूँ वहाँ से आप इसे purchase कर सकते हैं अगर यह वीडियो पसंद आए तो क्रिपया लाइक करें शेयर करें अगर वीडियो के विशे में कोई भी सवाल सुजा हूँ तो क्रिपया comment box में लिखें और क्रिपया टेक वांद वो यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइब करें ताकि इसे प्रकार के डेक रिल्टेट वीडियो आप प्राप कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद है